गाइज, ऐसे सेंटेंसेस आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे उसके जीवन में खुशियां ही खुशियां हैं, यहाँ तो कीचड़ ही कीचड़ है, यहाँ पानी ही पानी है, यहाँ तो समस्या ही समस्या है, नदी में मछली ही मछली थी। गाइज, जब ऐसा सिचुएशन आ जाए तब आप इसे इंग्लिश में कैसे बोलोगे? तो देख लेते हैं सबसे पहले इसका रूल। सबसे पहले लगाना है there plus is और वाज। यदि दोस्तों आपका सेंटेंस प्रेजेंट में होगा तो आपको यूज करना है इज, और यदि सेंटेंस आपका पास्ट में होगा तो आपको लगाना है was plus nothing but plus object. ये हो गया आपका रूल। समझते हैं एग्जाम्पल से। उसके जीवन में खुशियां ही खुशियां हैं, तो सबसे पहले लगाना है देयर, इसके बाद लगाना है इज या वाज। तो आपका सेंटेंस है प्रेजेंट का, प्रेजेंट में आप लगाओगे इज। इसके बाद लगाना है नथिंग बट एंड then लगाना है ऑब्जेक्ट। क्या है? खुशियां ही खुशियां, इट मीन्स हैप्पीनेस। उसके जीवन में, it means in her life. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, there is nothing but happiness in her life. It means उसके जीवन में खुशियां ही खुशियां हैं। अगला एग्जाम्पल है, यहाँ तो कीचड़ ही कीचड़ है, तो सबसे पहले लगाना है देयर, और ये सेंटेंस है प्रेजेंट का, तो आपको लगाना है is plus nothing but plus object. क्या है? कीचड़, इट मीन्स मड हेयर। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, there is nothing but mud here. It means यहाँ तो कीचड़ ही कीचड़ है। अगला एग्जाम्पल है, यहाँ पानी ही पानी है, तो सबसे पहले लगाना है there plus is plus nothing but. क्या है? पानी, इट मीन्स वाटर हेयर। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, there is nothing but water here. It means यहाँ पानी ही पानी है। अगला एग्जाम्पल है, यहाँ तो समस्या ही समस्या है, तो सबसे पहले लगाना है देयर प्लस इज प्लस लगाना है नथिंग बट प्लस ऑब्जेक्ट। क्या है? समस्या ही समस्या, इट मीन्स प्रॉब्लम हेयर। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, there is nothing but problem here. It means यहाँ तो समस्या ही समस्या है। अगला एग्जाम्पल है, नदी में मछली ही मछली थी, तो सबसे पहले लगाना है देयर, और ये सेंटेंस है पास्ट का, तो आपको लगाना है वाज प्लस नथिंग बट, इसके बाद लगाना है ऑब्जेक्ट। क्या है? मछली ही मछली थी, फिश इन द रिवर। कहाँ थी? नदी में, तो इन द रिवर। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, there was nothing but fish in the river. It means नदी में मछली ही मछली थी। अगला एग्जाम्पल है, यहाँ तो अंधेरा ही अंधेरा है। इसका आंसर दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है।
गाइस, ऐसे सेंटेंसेस भी आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे जिस तरह से आपने उससे बात किया वो अच्छा था, जिस तरह से वह बोलती है वह अट्रैक्टिव है, जिस तरह से तुम बात कर रहे थे वह बहुत बुरा था, जिस तरह से आप एक्सप्लेन करते हो वो यूनिक है, जिस तरह से आपने उसके साथ बिहेव किया वह रूड था। गाइज, जब ऐसा सिचुएशन आ जाए तब आप इसे इंग्लिश में कैसे बोलोगे, तो देख लेते हैं। सबसे पहले रूल, सबसे पहले लगाना है the way plus sentence. जैसा आपका सेंटेंस होगा उस टाइप से आप ट्रांसलेट करोगे। प्लस यूज करना है इज। यदि आपका सेंटेंस प्रेजेंट का है तो आप लगाओगे इज, और यदि सेंटेंस आपका पास्ट में हो तो आपको लगाना है वाज, प्लस आपको लगाना है एडजेक्टिव। समझते हैं एग्जाम्पल से। जिस तरह से आपने उससे बात किया वो अच्छा था, तो सबसे पहले लगाना है the way, इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है आपने उससे बात किया। अब ये सेंटेंस है दोस्तों पास्ट इंडेफिनिट का, और पास्ट इंडेफिनिट का रूल होता है सब्जेक्ट प्लस वर्क की second form and then object. तो आपने उससे बात किया, it means you talked to her. क्या था? अच्छा था। कब था? पास्ट में था। तो यहाँ पे गाइस आपको लगाना होगा वाज गुड। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, the way you talked to her was good. It means जिस तरह से आपने उससे बात किया वो अच्छा था। अगला एग्जाम्पल है, जिस तरह से वह बोलती है वो अट्रैक्टिव है। तो सबसे पहले लगाना है the way plus sentence. Sentence है वह बोलती है, तो इसका इंग्लिश बनेगा she speaks. क्या है? अट्रैक्टिव है। कब है? प्रेजेंट में है, तो इसका इंग्लिश हो जाएगा is attractive. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, the way she speaks is attractive. It means जिस तरह से वह बोलती है वो अट्रैक्टिव है। क्लियर? अगला एग्जाम्पल है, जिस तरह से तुम बात कर रहे थे वो बहुत बुरा था। तो सबसे पहले यूज करना है according to rule the way, इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है तुम बात कर रहे थे, तो इसका इंग्लिश बनेगा you were talking. क्या था? बहुत बुरा था। कब था? पास्ट में। तो इसका इंग्लिश हो जाएगा गाइस वाज वेरी बैड। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, the way you were talking was very bad. It means जिस तरह से तुम बात कर रहे थे वो बहुत बुरा था। अगला एग्जाम्पल है, जिस तरह से आप एक्सप्लेन करते हो वो यूनिक है। तो सबसे पहले लगाना है the way plus sentence. Sentence है आप एक्सप्लेन करते हो, it means you explain. क्या है? यूनिक है। कब है? प्रेजेंट में है, is unique. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, the way you explain is unique. It means जिस तरह से आप एक्सप्लेन करते हो वो यूनिक है।
अगला एग्जाम्पल है, जिस तरह से आपने उसके साथ बिहेव किया वो रूड था। तो सबसे पहले लगाना है the way plus sentence. Sentence है आपने उसके साथ बिहेव किया, it means you behaved with him. क्या था? रूड था। कब था? पास्ट में, वाज रूड। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, the way you behaved with him was rude. It means जिस तरह से आपने उसके साथ बिहेव किया वो रूड था। अगला एग्जाम्पल है, जिस तरह से आप पढ़ाते हो वो यूनिक है। दोस्तों इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बनाना है। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो आप अपना कमेंट सेक्शन में फीडबैक जरूर दें। Thank you.